आज घर पर क्या बना है? पत्ता गोभी। ये सुनकर कईयों का मुंह बन जाता है, लेकिन आज की रेसिपी बनाने में भी मज़ेदार है और खाने में भी मज़ेदार है और दिखने में भी मज़ेदार है। तो उसके लिए हमको पत्ता गोभी के पत्ते निकाल लेने हैं सारे, और अगर सारे नहीं निकालने हैं तो जितने आप पीसेस बनाना चाहते हैं अपनी सब्ज़ी में उतने पत्ते निकाल लें। और इसका जो डंठल है अगर वो ज़्यादा कड़ा नहीं है तो उसको इस तरीके से छील लें, और अगर हद से ज़्यादा कड़ा है या पत्ता गोभी काफ़ी बड़ी है तो उसको काट के अलग कर लें। और उसके बाद हमको चाहिए बेसन, तो दो बड़े चम्मच बेसन, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा पानी मिलाकर उसका एक हमको घोल बनाना है। और वो जो घोल होगा हमारा, तो उसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की होगी कि जब हम उसको ऊपर से नीचे गिराएंगे तो वो आराम से गिरेगा, काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी का होगा। इस तरीके से रिबन कंसिस्टेंसी जो हम बोलते हैं वैसा हमको बनाना है। और जो पत्ता गोभी का पत्ता है एक एक जिसको हमने अलग किया है, धोया है, साफ़ किया है, उसमें हम अंदर साइड इसमें ऐसे बेसन लगा लेंगे। बेसन थोड़ा थिक इसलिए रखा है ताकि वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए। अब हमको इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। तो कई लोग जैसे पान लगाया करते थे पहले और <laughs> बड़ा मज़ा आता था उनको देखने में, तो बस हमको वैसे ही इसको लगा लेना है। बस पान हाथ से लगता है, हमको यहाँ चम्मच से लगाना है और ऐसे तरीके से फोल्ड करके इसको एक स्क्वायर शेप देना है। और पान में जैसे लौंग लगाई जाती थी, हम यहाँ लगा रहे हैं टूथपिक। टूथपिक को मैंने आधा हिस्सा कर लिया है और ऐसे इस तरीके से इसको फंसा लेना है। ये देखें, बढ़िया सा हमारा पैकेट बन के तैयार हो गया है। और वैसे ही मेरे को सारे पत्तों के पैकेट्स बना लेने हैं। और ये देखें, दूसरा मैं आपको एक करके बता रही हूँ, बहुत आसान है। अंदर में आपको बेसन लगा लेना है, उसके बाद ऐसे फोल्ड करना है, उसको लंबे तरीके से फोल्ड करें पहले, फिर यहाँ पर भी थोड़ा बेसन लगा लें। और यकीन माने ये बेसन जब हम पकाएंगे इसको बहुत ही अच्छा फ्लेवरफुल हो जाएगा और पत्ता गोभी के साथ और ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। तो ये देखें, यहाँ पर फिर से मैंने आधा अपना टूथपिक फंसा लिया है और ये ऐसे ही मैंने सारे के सारे बना के तैयार कर लिए। अब मुझे इसको स्टीम में पकाना है। तो स्टीम में पकाने के लिए मेरे पास स्पेशल स्टीम कुकर नहीं है, तो मैंने इडली का जो सांचा होता है उसको ही ग्रीस कर लिया है और उसमें ही सारे पीसेस रख दिए हैं। अगर आपके पास भी इडली का सांचा है तो आप यूज़ कर सकते हैं। ग्रीस कर लेने से ये चिपकेगा नहीं और बड़ी आसानी से निकल जाएगा। तो आप भी थोड़ा सा तेल लगा लें नीचे और फिर सारे पत्ते उसमें इस तरीके से जो पैकेट्स हमने बनाए हैं उनको जमा लेना है। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, हमारी ट्रिक्स पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो कर लें। तो ये देखिए, 10 से 15 मिनट लगा इसको स्टीम में मैंने पकाया है।
और आप चेक कर लें, अगर ये अच्छे से पत्ते को दबा के देख लें, अगर नहीं हुआ है ठीक से तो थोड़ा और वक्त दे दें। 20-25 मिनट भी लग सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा कड़ा होता है पत्ता और हमको बहुत हद तक इसको पका लेना है इसी में। तो हमने जो टूथपिक हैं वो भी आसानी से निकाल लिए सारे। हल्का सा एक होल नज़र आ रहा है टूथपिक का, लेकिन कोई परवाह नहीं है क्योंकि जब हम इसको पकाएंगे तो कुछ भी नज़र नहीं आएगा। तो ये देखें, ये सारे पैकेट्स बन के तैयार हो गए हैं। अब हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। तो मैंने बड़ी सी एक प्याज ले ली है, उसमें दो हरी मिर्चें डाल ली हैं, थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेना है। फिर कढ़ाई में डालना है तेल, राई ज़ीरा से इसको बघार लेना है। फिर साथ ही डालनी कसूरी मेथी। मैं बघार के वक्त ही कसूरी मेथी डालती हूँ, उसका फ्लेवर अलग आता है। जब मेरी ग्रेवी बन जाती है तब भी थोड़ा सा डालती हूँ, उसका फ्लेवर अलग आता है। यहाँ पे डाल दें नमक, हल्दी और धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच, साथ ही लाल मिर्च और ये थोड़ा सा गरम मसाला, इन सब चीज़ों को डाल देना है। साथ ही मैंने आधी कटोरी दही डाली है इसमें और दही से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है। अगर आपके पास दही है तो आप ज़रूर डालें, नहीं है तो आप यहाँ पे ऑप्शनल है, टमाटर डाल सकते हैं। एक या दो टमाटर की प्यूरी बना लेना है, टमाटर डाल दें यहाँ पर और फिर टमाटर को अच्छे से भून लें और यहाँ पे फिर से थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दें। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और आप यकीन मानें दोनों टाइम अलग-अलग कसूरी मेथी डाल के अलग-अलग फ्लेवर हम पा सकते हैं। बस अब जब हमारी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी तो ये पत्ते हमको डाल लेने हैं और इसको भी पाँच से दस मिनट आराम से स्लो आंच पे पकने देना है। पानी कम लगे तो डाल लेना है और ये बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। इंजॉय करें patta gobhi और सबको खुश कर डालें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर फेसबुक से देख रहे हैं तो कमेंट करें और यूट्यूब से देख रहे हैं तो भी कमेंट ज़रूर कर दें हमें।